तो अगर आप लोग अपने लिए नई बाइक की तलाश कर रहे हैं और आप सोच रहे हैं कि अब मैं जल्दी ही नई बाइक लेने वाला हूं, तो अगर आप अगस्त में प्लान कर रहे हैं अपने लिए नई बाइक लेने का, तो मैं आप लोग को ऐसी ही बाइक बताने वाला हूं जो इस साल 2024 अगस्त के अंदर ही इंडियन मार्केट में लॉन्च हो जाएंगी। तो कौन सी बाइक किस ब्रांड की तरफ से आने वाली है, सारी डिटेल्स बात करेंगे आज की इस वीडियो में मेरे साथ। तो मेरा नाम है फराज और आइए आज बात करते हैं upcoming bikes in India August 2024 के बारे में। तो सबसे पहले जो बाइक इंडियन मार्केट में लॉन्च होने जा रही है वो आप सबकी फेवरेट RoyalEnfield है और RoyalEnfield अपनी अपडेटेड RoyalEnfield 350 के साथ इंडियन मार्केट में आने जा रही है। तो क्या अपडेट होने वाला है इस बाइक के अंदर, कितनी अलग होने वाली है पहले के मुकाबले, आइए जरा उसकी डिटेल्स के बारे में जान लेते हैं। तो देखिए, अब मैं आपको बताता हूं कि RoyalEnfield की जो क्लासिक 350 नई आने वाली है इसके अंदर क्या चेंजेस आखिरकार किए जाने वाले हैं। देखिए, सबसे पहले चेंजेस की बात करूंगा। इसके अंदर आप लोग को headlight, tail light, pilot lamps, ये सारी चीजें आप लोग को जो है एलईडी यूनिट्स में आ जाएंगी। पहले आप लोग को हेलोजन बल्ब्स मिलते थे, बट इस मॉडल में, न्यू मॉडल में आप लोग को एलईडी के अंदर ये सब चीजें मिलने लगेंगी। साथ ही इसके अंदर आप लोग को जो है कुछ नए फीचर्स भी ऐड किए जाएंगे जो कि ऑल वेरिएंट्स में इसके अंदर फीचर नए मिलने वाले हैं। साथ ही अगर बात करते हैं कलर स्कीम्स की, तो RoyalEnfield का प्लान है कि इस बाइक्स के अंदर आप लोगों को न्यू कलर स्कीम्स और ग्राफिक के साथ उनके मॉडल्स को इंडियन मार्केट में लॉन्च किया जाए। साथ ही अगर बात करते हैं कि इसके अंदर आप लोग को पावर वाइज क्या चेंजेस मिलने वाले हैं, देखिए पावर वाइज RoyalEnfield की क्लासिक 350 के अंदर कोई चेंजेस देखने को नहीं मिलेंगे। इसके अंदर वही आप लोग को 349 सीसी का air cooled single cylinder engine मिलेगा जो 20.2 पीएस की पावर जनरेट करता है और 27 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है। बाकी सस्पेंशन वाइज बाइक के अंदर आप लोग को टेलीस्कोपिक फ्रंट सस्पेंशन मिलेंगे और रियर में ट्विन शॉक एब्जॉर्बर्स दिए जाएंगे। सेमी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के ही साथ बाइक आने वाली है। बाकी इसके अंदर हो सकता है कि कुछ चेंजेस आ जाएं, बट ज़्यादा उम्मीद नहीं है। बाकी बात करते हैं प्राइसिंग की, तो थोड़ा बहुत ही प्राइस चेंज होगा, बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। करंटली जो मॉडल आता है 1,93,000 के आसपास से शुरू हो जाता है और 2,24,000 रुपीज़ के आसपास तक चला जाता है, बट 4 से 5 हज़ार रुपए का फर्क आप लोगों को देखने को मिलता है। एक स्मॉल अपडेट होने वाला है उनकी बाइक के अंदर। साथ ही इस बाइक का कब तक लॉन्च होने वाला है, इस बाइक को लॉन्च किया जाएगा 12 अगस्त 2024। तो हमारी जो next two wheeler Indian market में लॉन्च होने जा रही है इस अगस्त के महीने में, वो एक बाइक नहीं बल्कि एक स्कूटर होने वाली है। और ये स्कूटर जो है बहुत ही फेवरेट है आप लोग की, इंडिया में काफ़ी ज़्यादा सक्सेसफुल रही है। उसका एक अपडेटेड वर्जन आने वाला है, एक नया वर्जन आने वाला है और मैं बात कर रहा हूँ TVS की जुपिटर की। जुपिटर एक बार फिर से नए अवतार में आने जा रहा है और ये पहले से चेंज होने वाला है। ये बेसिकली TVS जुपिटर का 110 वाला जो वेरिएंट आता है उसी का एक नया वर्जन होने वाला है। बहुत जल्द इंडियन मार्केट में आने वाला है। मीडिया के पास इनवाइट्स पहुंच चुके हैं, इनफैक्ट मेरे पास भी इनवाइट आ चुका है। तो हम लोग जब जाएंगे इसके बारे में, लॉन्च डेट के बारे में सारी चीज़ें आप लोग को बताएंगे आज इस वीडियो में।
बट जब डिटेल आ जाएगी तो आप लोग सब्सक्राइब करके रखिए ताकि आप लोग को ये डिटेल जो है ऑफिशियली जब लॉन्च हो जाएगी तब उसकी डिटेल मिस ना हो। तो फिलहाल जो है अब मैं आपको बताता हूँ कि ये इस TVS जुपिटर 110 के अंदर क्या नया आने वाला है। तो अब जैसे कि मैंने बताया कि TVS भी प्लान कर रहा है अपनी नई जुपिटर 110 लॉन्च करने का। अब ये जो स्कूटर होने वाली है, इस स्कूटर के अंदर बेसिकली कॉस्मेटिक अपडेट्स होने वाले हैं, साथ ही इसके अंदर आप लोग को डिजाइन वाइज बड़े अपडेट्स मिलने वाले हैं। जो कि टीजर इमेज लॉन्च करी गई है उसके अंदर कर्व एलईडी लाइट्स देखने को मिली हैं और हो सकता है कि इस नॉर्मल स्कूटर के अंदर 110 सीसी में भी आप लोग को बैकरेस्ट देखने को मिल जाए। तो ये बड़े अपडेट होने वाले हैं, साथ ही डिजाइन चेंज होगा, न्यू कलर इंट्रोड्यूस किए जाएंगे और ग्राफिक्स भी स्कूटर की चेंज हो जाएगी। तो बेसिकली स्कूटर आप लोग को अब देखने में अलग लगने लगेगी, तो इसके अंदर आप लोग को डिजाइन वाइज चेंजेस मिलने वाले हैं। साथ ही एलईडी डीआरएल्स और एलईडी लाइट्स के भी आप लोग को चेंजेस देखने को इसके अंदर मिल सकते हैं। साथ ही बात करते हैं करंट मॉडल के मुकाबले इंजन वाइज क्या चेंजेस देखने को मिलेंगे। देखिए करंट मॉडल के मुकाबले इस नई मॉडल स्कूटर के अंदर आप लोग को इंजन में वही इंजन देखने को मिलेगा जो इस करंट मॉडल में मिलता है, जो कि 109.7 सीसी का एयर कूल्ड टेक्नोलॉजी वाला इंजन है, जो 7.77 bhp की पावर जनरेट करता है और 8.8 Nm ऑफ टॉर्क जनरेट करता है। सीवीटी ट्रांसमिशन के साथ स्कूटर आता है। साथ ही इसके अंदर आप लोग को सस्पेंशन जो होगा वो टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेगा और मोनोशॉक सस्पेंशन रियर में देखने को मिल जाएगा। 12 इंचेस के व्हील रहेंगे और मेटल शीट वाले आप लोग को जो है इसके अंदर व्हील्स मिलते हैं। बाकी हो सकता है कि न्यू मॉडल के अंदर इसके अंदर आप लोग को एलॉय व्हील्स भी देखने को मिल जाए। बाकी जहां पर बात होती है इसके प्राइस की, तो TVS जुपिटर का जो करंट मॉडल है वो सेवेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज से स्टार्ट हो जाता है, जो कि उसका बेस मॉडल है। बट इसके प्राइस के चेंजेस में अगर बात करते हैं तो 3 से चार हजार में आप लोग को फर्क देखने को मिलेगा। थोड़ा सा प्राइस इंक्रीज होने वाला है इस मॉडल के लॉन्च होने के बाद। और मॉडल कब लॉन्च हो रहा है, इस मॉडल को लॉन्च होने में अगस्त एंड हो जाएगा, तकरीबन 25-26 के आसपास ये स्कूटर लॉन्च हो जाएगा। बाकी मीडिया के बाइट्स जो इनवाइट आए हैं वो 20-21 अगस्त के आसपास इनवाइट्स आ चुके हैं। वो टेस्ट राइड होगी, उसके बाद आप लोग को वीडियोस देखने को मिल। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि क्लासिक लेजेंड्स की तरफ से BSA gold star 650 Indian market में आने जा रही है। ये एक कल्ट क्लासिक मोटरसाइकिल है जो बहुत पसंद करी जाती थी, बट एक बार फिर से इंडियन मार्केट में BSA वापस आने वाली है अपने गोल्ड स्टार आइकॉनिक 650 के साथ, जो कि इंटरनेशनल मार्केट में ऑलरेडी आती है, बट इंडिया में भी अब आने वाली है 650 सीसी के अंदर। तो सिर्फ RoyalEnfield ही नहीं है तो 650 सीसी के अंदर टारगेट कर रहा है, बट अब BSA भी आ चुकी है तो 650 सीसी के साथ इंडियन मार्केट में आने जा रही है। क्या सारी डिटेल्स हैं, आइए जरा उसके बारे में बात करते हैं। तो जैसा कि आप लोग motonomics को अगर फॉलो कर रहे हैं काफी टाइम से, तो आप लोग जानते हैं कि मैं इसके ऊपर कई वीडियोस बना चुका हूं कि BSA गोल्ड स्टार के अंदर क्या चेंजेस होने वाले हैं। बट अगेन अब लॉन्च करीब आ रहा है तो फाइनल अपडेट्स मैं आप लोग को दे देता हूं कि इस बाइक के अंदर क्या होने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं लुक्स वाइज इस बाइक के अंदर आप लोग को एक retro roadster style basically motorcycle motorcycle होने वाली है। फ्लैट बेंच सीट इसके अंदर मिलती है, ज़्यादा साइड पैनल्स वगैरह नहीं है, बिल्कुल क्लासिक मोटरसाइकिल की तरह लगती है और क्रोम का काफ़ी इस्तेमाल किया गया है, चाहे वो टायर के रिम्स हो, साथ ही इसके अंदर आप लोग को जो है साइलेंसर हो, इसका जो एग्जॉस्ट है उसमें देखने को मिलेगा। बाकी टैंक पे भी आप लोगों को कई जगह क्रोम का इस्तेमाल देखने को मिलता है। बेसिकली क्लासिक मोटरसाइकिल्स की तरह क्रोम का इस्तेमाल आप लोगों को उसके बाइक के अंदर देखने को मिलता है। इंजन वाइज बात करते हैं तो आप लोगों को 652 सीसी का सिंगल सिलेंडर इंजन मिलेगा, जो कि four valve DOHC liquid cool technology वाला इंजन रहेगा। पावर वाइज बात करते हैं तो काफी कमाल की पावर जनरेट करता है, 45.6 PS की पावर जनरेट करता है और टॉर्क जो है 55 Nm का टॉर्क जनरेट करेगा। बाकी बाइक के अंदर जो ट्रांसमिशन रहेगा वो 6 स्पीड का नहीं है, 5 स्पीड वाला ही ट्रांसमिशन देखने को मिलेगा। बाकी ब्रेकिंग सेटअप जो है बाइक के अंदर वो डुअल डिस्क वाला ही रहेगा। साथ ही इसके अंदर ट्यूबलेस टायर्स मिलेंगे। बाइक का जो वेट है वो 213 केजीज का है और ये थोड़ा सा हैवी वेट है क्योंकि बाइक के अंदर इंजन बढ़ा दिया गया है। बाकी बात करते हैं टायर साइज की, तो इसके अंदर आप लोगों को 7 इंचेस के टायर रियर में देखने को मिलेंगे, वहीं 18 इंचेस के फ्रंट व्हील देखने को मिल जाएंगे। बाकी बाइक के अंदर बेम्बो ब्रेम्बो के कैलिपर्स दिए जा रहे हैं जो कि काफ़ी अच्छे कैलिपर्स माने जाते हैं। तो उम्मीद यह है कि ब्रेकिंग जो है बाइक की काफ़ी अच्छी रहने वाली है, ब्रेकिंग सेटअप काफ़ी अच्छा दिया जाने वाला है क्योंकि इसके अंदर आप लोग को डुअल डिस्क मिलेगी और एबीएस भी देखने को मिल जाएगा। वहीं अगर हम बात करते हैं कि किससे सीधी टक्कर होने वाली है इस बाइक की, देखिए RoyalEnfield की जो 650 आती है उससे सीधा मुकाबला इस बाइक का रहेगा BSA गोल्ड स्टार 650 का। इस बाइक का जो प्राइस है वो साढ़े तीन लाख के आसपास से स्टार्ट होगा इंडिया में और साथ ही लॉन्च डेट जो है इस बाइक की वो 15 अगस्त 2024 होने जा रही है। तो इंडिपेंडेंस डे के मौके पे ओला की तरफ से भी एक बड़ी अपडेट आने जा रही है। क्या है ये अपडेट, आइए जरा जान लेते हैं। तो जैसे कि आप लोग जानते हैं कि ओला जो है वो इंडिया में अपनी इलेक्ट्रिक स्कूटर्स के साथ आता है, बट अब वो लोग एक नई बाइक भी लेकर आने वाले हैं जो बेसिकली एक इलेक्ट्रिक बाइक होने वाली है। हाल ही में जो भावेश अग्रवाल हैं, उनके सीईओ जो हैं ओला इलेक्ट्रिक के, उन्होंने एक टीजर इमेज को रिवील किया था जहां पर उन्होंने बताया था कि वो इंडिया में एक इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल के साथ आने वाले हैं और इसकी टेस्ट राइड भी करते हुए इस बाइक को देखा गया है। तो ये बाइक जो है बहुत जल्द इंडियन मार्केट में आने जा रही है। तो एक बड़ा अपडेट रहेगा जो कि 15 अगस्त को 2024 में इंडिपेंडेंस डे वाले दिन पता चलेगा कि इस बाइक के अंदर क्या चीजें आने वाली हैं। एक बिग अनाउंसमेंट होने वाला है ओला इलेक्ट्रिक की तरफ से। साथ ही ये बाइक बेसिकली जो होने वाली है ये एक 100 टू 125 सीसी के आसपास जो बाइक्स होती हैं पेट्रोल इंजन के अंदर, उसी के सिमिलर काइंड ऑफ कैटेगरी के अंदर इस बाइक को लेके आया जा रहा है। बेसिकली कम्यूटर मोटरसाइकिल्स होने वाली हैं, बट ये इलेक्ट्रिक में रहेंगी जिसके लिए ओला जाना जाता है। क्या स्पेसिफिकेशंस होंगी, क्या चार्जिंग वगैरह होंगी, उसके बारे पे कोई भी अपडेट नहीं है अभी, बट ये एक बड़ा अपडेट है जिसके बारे में मैं आपको बताना चाहता था कि इलेक्ट्रिक बाइक भी अब ओला की आने वाली है जो कि 15 अगस्त को लॉन्च होने जा रही है। तो अब मैं बात करने वाला हूं एक सुपर बाइक की जो कि इंडियन मार्केट में आने वाली है, जिसको आप लोग इंटरनेशनली तो बहुत देखते हैं बट इंडिया में वो वाला मॉडल नहीं आ रहा है। तो ये मॉडल अब जो है ट्रायम्फ डेटोना आने जा रहा है 660 के साथ। ये मॉडल क्या होने वाला है, क्या चेंजेस उसके अंदर होंगे, आइए जरा उसके बारे में जरूर बात करते हैं। तो काफी टाइम से इंतजार किया जा रहा है ट्रायम्फ की तरफ से डेटोना 660 का, बट ये मोटरसाइकिल जो है बेसिकली अप्रैल और मई के अंदर डेब्यू करने वाली थी, बट इसका लॉन्च जो था वो पोस्टपोन हो गया था। इस बाइक को ऑलरेडी अनवील किया जा चुका है, बता दिया गया है कि ये बाइक इंडियन मार्केट में आने वाली है और ये बेसिकली 660 सीसी के साथ होने वाली है, जो कि इनलाइन ट्रिपल इंजन होने वाला है। इस बाइक के अंदर आप लोग को ये वही बाइक होने वाली है जो सेगमेंट की बाकी बाइक्स आती हैं 660 के अंदर, उसके बाद प्लेस करी जाएगी। जैसे ट्रायम्फ की ट्राइडेंट आती है 660, ट्रायम्फ की टाइगर स्पोर्ट आती है 660, उसके बाद इस बाइक को प्लेस किया जा रहा है। बाकी इस बाइक का जो पावर वगैरह है, जैसे कि मैंने आपको अभी बताया था कि गोल्ड स्टार 650 आने वाली है BSA की तरफ से, उसके अंदर पावर जो थी 45 टू 46 bhp के आसपास मिल रही थी। बट इस बाइक की पावर को बताने के लिए और इसकी कैटेगरी, इसकी स्पोर्ट्स कैटेगरी को समझाने के लिए बताना चाहता हूं कि इस बाइक के अंदर पावर आप लोग को 94 bhp की मिलने वाली है। तो आप लोग समझ सकते हैं कि कितनी ज़बरदस्त पावर है। साढ़े ग्यारह हज़ार आरपीएम के आसपास ये पावर निकलेगी। बाकी 6 स्पीड गियर बॉक्स इस बाइक के अंदर मिलता है और इस बाइक में टॉर्क जो रहेगा वो आप लोग को काफ़ी ज़बरदस्त देखने को मिल जाएगा, जो कि 69 एनएम का टॉर्क होगा 8250 आरपीएम पर। बाकी बात करते हैं कि बाइक कब आने वाली है। ये बाइक जो है मिड तक इंडियन मार्केट में लॉन्च हो जाएगी। और अगर बात करते हैं कि क्या प्राइस होने वाला है इस बाइक, तो ट्रायम्फ की जो डेटोना है वो उसका प्राइस जो है वो बताया जा रहा है कि 9,20,000 के आसपास रखा जाएगा। ये भी एस्टिमेटेड प्राइस है। बाकी इसका एग्जैक्ट प्राइस आपको इसकी लॉन्च डेट पर देखने को मिल जाएगा, जो कि मिड अगस्त तक होने जा रहा है। तो यही था आज की इस वीडियो में, जहां पर मैंने आपको बताया है कि कौन सी बाइक्स हैं जो इंडियन मार्केट में आने जा रही हैं। तो अगर आप भी प्लान कर रहे हैं जल्दी ही बाइक खरीदने का और अगस्त में ही लेने का प्लान बना रहे हैं, तो ये बाइक्स हैं जो कि बहुत जल्द आने जा रही हैं। जब तक आप हो सकता है वीडियो देख रहे हो तो आप लोग को बाइक लॉन्च भी हो चुकी हो, या फिर जो बाइक लॉन्च ना हुई हो उसकी बुकिंग्स ओपन हो चुकी हो, तो अपनी डीलरशिप पर जरूर पता कर लीजिएगा। तो यही थी आज की इस वीडियो में। अगर वीडियो को पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा। Motonomics से पहली बार आए हैं एक बटन दबा के सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और मिलते रहिए हमसे इसी तरह वीडियोज में आके। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ड्राइव सेफ, राइड हार्ड।